हेलो दोस्तों, मैं हूं Dr Sunil Tank, consultant sport physiotherapist, और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Basal thumb arthritis के बारे में। क्या होता है Basal thumb arthritis और किस तरह से अंगूठे के हर मोमेंट में आपको पेन, दर्द का सामना करना पड़ता है। इस पूरे वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे और वीडियो के एंड में आपको बताएंगे घर की कुछ ऐसी सिंपल एक्सरसाइजेज जो आप घर पे रह के कर सकते हैं और अपने अंगूठे की स्ट्रेंथ और अपने अंगूठे की रेंज को मेंटेन कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। दोस्तों, हमारी बॉडी का हर जॉइंट एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। जिस तरीके से हमें दौड़ने के लिए, चलने के लिए एक अच्छे घुटने की ज़रूरत है, उसी तरीके से हमें लिखने के लिए, किसी चीज़ को पिंच या पकड़ने के लिए एक अच्छे अंगूठे की ज़रूरत होती है। क्योंकि बेसिकली हमारा अंगूठा हमारी सभी फिंगर को सपोर्ट करता है किसी भी फाइन वर्क या किसी वेट को कैरी करने के लिए। Basal thumb arthritis के अंदर एमसीपी जॉइंट यानी मेटाकार्पोफैलेंजियल जॉइंट की cartilage डैमेज होना शुरू हो जाते हैं और बोन आपस में भिड़ना शुरू हो जाती है। ये उसी तरीके से होता है जिस तरीके से हमें घुटने का आर्थराइटिस होता है। धीरे धीरे cartilage डैमेज होती है और फिर वहाँ की बोन लगातार आपस में भिड़ना शुरू हो जाती है। इससे पेशेंट को पेन और स्वेलिंग रहती है अपने अंगूठे के अंदर, और जब वो किसी चीज़ को ग्रिप करने की कोशिश करता है तो भी उसकी स्ट्रेंथ की कमी के कारण वो चीज़ को ग्रिप नहीं कर पाता या फिर उसे वो एक्टिविटी करने में पेन ज़्यादा होता है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से घर की एक्सरसाइज करके हम अपने अंगूठे की स्ट्रेंथ को मेंटेन कर पाएँ, साथ ही उस पेन को और डेवलप होने वाले अर्थराइटिस को भी हम रोक पाएँ। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ सिंपल एक्सरसाइजेज घर के छोटे-छोटे इक्विपमेंट्स के साथ आप कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहली एक्सरसाइज जो हमें अपने अंगूठे के लिए करनी है वो है स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज। तो इसको हम स्ट्रेच कैसे करना है, आपको अपने अंगूठे को सामने की तरफ रख के दूसरे हाथ से पीछे की तरफ ले जाकर जहां तक आपको पेन नहीं हो रहा वहां तक होल्ड करना है और 5 से 10 सेकेंड स्ट्रेच करने के बाद में इसको वापस छोड़ना है। मैं आपको फिर दिखाता हूं। आपको साइड व्यू में अगर देखें तो आपको इस तरह से इस पर प्रेस करना है और पीछे तक अंगूठे को लेके जाना है, जिससे कि आपकी thumb की मसल स्ट्रेच हो और वहाँ की स्टिफनेस और पेन में आपको थोड़ा आराम मिले। और ऐसा आपको अपने अंगूठे के लिए 5 से 10 बार दिन में 2 बार करना ज़रूरी है। दूसरा, अगर हम स्ट्रेच करें तो हम thumb की नर्व को, thumb के टेंडन को कैसे स्ट्रेच करेंगे। आपको अंगूठे को अपने चारों उंगलियों के बीच के अंदर इस तरीके से दबाना है और फिर हाथ को सीधा रख के नीचे की तरफ स्ट्रेच करना है। इसमें आपको अपने हाथ के ऊपर की तरफ नर्व में जो अंगूठे का thumb का मूवमेंट करती है उस पूरी नर्व और टेंडन में स्ट्रेच फील होगा। आपको उसको होल्ड करना है 5 से 10 सेकेंड और रिलीज़ करना है। आपको इस एक्सरसाइज को भी दिन में 2 बार करना है और कम से कम 10 से 5 रिपीटेशन करना इसमें ज़रूरी है।
जिस तरीके से मैंने आपको बताया है, thumb को आपको बीच में रखना है और चारों फिंगर से thumb को दबाकर हाथ को नीचे की तरफ लेके जाना है। इसमें आपको ऊपर की तरफ यहाँ पे स्ट्रेच महसूस होगा और इसको छोड़ना है। तो बेसिकली ये एक इनिशियल स्ट्रेचिंग है। इसको करने से आपकी जॉइंट की मसल में अगर स्टिफनेस होगी thumb में या फिर जॉइंट के अंदर पेन होगा तो उसमें आपको दोनों में ही आराम महसूस होगा। दूसरी एक्सरसाइज करने के लिए आप अपने घर में हेयर बैंड का यूज़ कर सकते हैं और आपको हेयर बैंड को अपनी उंगलियों में इस तरीके से लगाना है। इस तरह से लगाने के बाद में फिर आपको सभी उंगलियों को ऊपर की तरफ लेके जाना है, होल्ड करना है और वापस धीरे धीरे नीचे लेके आना है। जैसा कि मैं आपको वापस दिखा रहा हूँ, आपको ऊपर की तरफ लेके जाना है, उंगलियों को खोलना है, thumb को भी साथ में खोलना है, उसको होल्ड करना है फाइव से टेन सेकेंड एंड रिलीज, फिर पूरा ऊपर और रिलीज। इसके लिए कोई स्पेशल इक्विपमेंट्स की आपको ज़रूरत नहीं है। घर में जो हेयर बैंड आप यूज़ करते हैं उसी तरह से आपको उसको लगाना है। हाथ को पूरा खोलना है, जितना आप इसे खोल सकते हैं पेन फ्री, वहाँ पे होल्ड करना है और रिलैक्स करना है। Basal thumb arthritis के अंदर अपने अंगूठे की स्ट्रेंथ धीरे धीरे कम होने लग जाती है और आपको किसी चीज़ को ग्रिप करने के अंदर भी आपकी स्ट्रेंथ बिल्कुल महसूस नहीं करेंगे। इस एक्सरसाइज से आपके अंगूठे की स्ट्रेंथ मेंटेन होगी, स्ट्रेंथ बढ़ेगी मसल पे लोड पड़ने से और आप धीरे धीरे अपने अंगूठे की स्ट्रेंथ वापस रिगेन कर सकते हैं। इस एक्सरसाइज को अब आपको दिन में दो बार करना है, जैसा मैंने आपको दिखा रखा है, सेम उसी तरीके से। ध्यान रहे कि एक्सरसाइज करते हुए आपको पेन नहीं होना चाहिए। रिलैक्स। तीसरी एक्सरसाइज है आपको अपने अंगूठे की पिंच यानी कि आपकी ग्रिप को मेंटेन या फिर स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, तो आपको इस तरीके से अंगूठे को और आपकी फर्स्ट इंडेक्स फिंगर को इस तरह से पिंच करना है और दूसरे हाथ से इसके बीच में ले जाकर बाहर की तरफ इसको खींचना है, जैसा कि आप देख सकते हैं जब मैं करके दिखा रहा हूं आपको। आपको इस अंगूठे की स्ट्रेंथ बढ़ानी है तो आपको उन दोनों को पास में लेके आना होगा, बिल्कुल चिपका के रखना है और दूसरे हाथ की उंगली से आपको इसको, इस बैंड को तोड़ने की कोशिश करनी है, यानी इस उंगली को खोलने की कोशिश करनी है। आप खींचेंगे तो इसमें आपके thumb की स्ट्रेंथ का यूज़ होगा और लगातार इस एक्सरसाइज को करने से आपकी अंगूठे की स्ट्रेंथ बढ़ेगी। इसे बेसिकली आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज भी हम कह सकते हैं हमारे thumb जॉइंट के लिए। सेम फाइव से टेन रिपीटेशन और ट्वाइस इन ए डे। फिर बेसिकली हमें अपने अंगूठे की रेंज ऑफ मोशन की एक्सरसाइजेस करनी है, तो आपको अंगूठे को पूरा अंदर और पूरा बाहर की तरफ लेके जाना है, जैसा मैं आपको दिखा रहा हूं वीडियो में। फिर अंदर से बाहर की तरफ, और फिर आपको अपनी हर उंगलियों को अपने अंगूठे से टच करना है, जैसे कि मैं करके दिखा रहा हूँ आपको। ये सभी एक्सरसाइजेज आपकी अंगूठे की रेंज को बढ़ाने के लिए है, जो कि अर्थराइटिस होने के कारण धीरे धीरे कम होती जाती है। साथ ही स्ट्रेंथ भी हम इसको इन एक्सरसाइज से बढ़ा सकते हैं। अगर आप इजीली अपनी उंगलियों की टिप को टच कर पा रहे हैं तो फिर उंगलियों के बेस को टच करना शुरू करें। ऐसा भी आपको दिन में दो बार करना है। ध्यान रखें, ये सभी एक्सरसाइज करने से पहले आप थोड़ा गर्म का सेक अपने हाथ पे कर सकते हैं, जिससे कि वहाँ की टाइट मसल्स या फिर स्वेलिंग थोड़ी कम रहे और आप इजीली एक्सरसाइज कर पाएँ। इस एक्सरसाइज को करने से पहले अपने थेरेपिस्ट और अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। हो सकता है कि आपकी thumb की पेन की कंडीशन कुछ और हो और उसके अंदर एक्सरसाइज करने से आपको पेन एग्रीवेट हो जाए, तो अपने फिजियोथेरेपिस्ट और डॉक्टर की सलाह लेने के बाद ही इन सभी एक्सरसाइज को आप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कुछ भी आपको डाउट है एक्सरसाइज को लेके, अपनी कंडीशन को लेके, तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। हम आपके हर क्वेश्चन का जवाब जल्दी से जल्द देंगे। Thank you.